उमरिया में पैडी ट्रांसप्लांटर से धान की रोपाई का किसानों को प्रशिक्षण दिया जा रहा है। मशीन से खेतों में धान कैसे बोई जा सकती है, किसानों को श्रम कम लगेगा और पूंजी की बचत होगी तो वहीं समय के साथ साथ अच्छी पैदावार भी होगी, यही जानकारी दी जा रही थी। कृषि विज्ञान केंद्र कृषि विभाग द्वारा यह कार्यक्रम आयोजित किया गया था। गौरतलब है कि खेती को लाभ का धंधा बनाने और दुगनी आय की दिशा में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन के तहत आदिवासी बहुल्य जिले उमरिया में किसानों को इस नई टेक्नोलॉजी से धान की रोपाई का प्रशिक्षण दिया जा रहा है।
कि कृषि को लाभ का धंधा बनाना है, ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन लेना है। हमारे जो कृषि विज्ञान केंद्र के प्रमुख वैज्ञानिक डॉक्टर के पी तिवारी सर हैं 2007 में हमने पहले यहाँ पे 18 धान की किस्म की रोपाई की थी। उसमें हमें माने कास्ट बहुत ज़्यादा लगता था, जो 2007 से लेके मैं 2017 तक किया। उसके बाद 2018 में तिवारी सर ने बालाघाट से ये पैडी ट्रांसप्लांटर की कोबोटी की मशीन मंगाई, जो कि मैं एक हेक्टेयर में अपने यहाँ रोपाई करवाया। उसमें मेरे को एक हेक्टेयर में कम से कम सात से आठ कुंटल अधिक उत्पादन मिला।
आदिवासी बहुल क्षेत्र है, यहाँ पे कृषि यंत्रीकरण अभी नगण्य के बराबर है, खासकर ये धान की रोपाई के संबंध में। शायद ये संभाग में पहली मशीन है जो अपने ज़िले में धान रोपाई के लिए विगत साल भी ये किराए से बालाघाट से लाई गई थी, जो हमारे प्रगतिशील कृषक ये श्री अनुराग शुक्ला चंदिया के यहाँ इसका परीक्षण किया गया था और भी चार पाँच किसानों के यहाँ कराया गया था। इसके परिणाम बहुत अच्छे पाए गए थे। इसमें ये देखा गया कि जहाँ दस हज़ार रुपये पर हेक्टर केवल रोपाई में खर्चा आता है, उसमें इस मशीन के माध्यम से तीन हज़ार रुपये में भी हो जाता है और समय की बचत होती है और समय पर रोपाई हो जाती है और एक प्रॉपर दूरी में जितने में लगना चाहिए उसमें हो जाता है। इससे देखा गया कि उपज में भी सात से दस कुंटल प्रति हेक्टर की वृद्धि होती है और ओवरऑल देखा जाए तो लगभग सात हज़ार रुपये प्रति हेक्टर माने श्रम के ऊपर बचत होती है। तो कुल मिला के ये लाभप्रद है और इसका माने प्रचार प्रसार किसानों के बीच में हो। यंत्रीकरण के लिए जो हमारे ज़िले में कस्टम हायरिंग सेंटर हैं और तीनों विकास खंडों में इसका माने प्रचार प्रसार करने के लिए हर कस्टम हायरिंग में कम से कम ये एक दो मशीनें ज़रूर होना चाहिए ताकि हमारे जिला ज़िले के कृषक लाभान्वित हो सके।
लेबरों की समस्या अब बढ़ने लगी है तो लेबर नहीं मिल रही है तो तिवारी जी के मार्गदर्शन पर बालाघाट से इन्होंने पैडी ट्रांसप्लांट धान लगाने की मशीन जो है पिछले वर्ष लाए थे तो चार पाँच किसानों को यहाँ लगाया था, जिससे कि अच्छे परिणाम मिले। तो हमारे जो कृषक किसान मित्र जिलाध्यक्ष हैं अनुराग शुक्ला, उन उन्होंने विभाग से ये मशीन क्रय की और अपने प्लाट पर ये इसी पैडी ट्रांसप्लांट से पूरे प्लाट को लगा रहे हैं, जिससे समय और धन की सबकी बचत हो रही है और हमारे उमरिया ज़िले के लिए ये बहुत ही अच्छी मशीन है। मैं।